हेलो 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 हाविया कौन बलड़े हूँ से बोल्ला हूँ हंकी इस भाइब के पासर आहां भाई एक काउबरा हुपरस्वासन्यों हुँए त्लॉर्धीया भूईतरी क्या से फोन पकड़ा गया है एहां है परस्वासन्य मार आया हूँए अच्छां कर देंगे अधीनेगर थाने में परदेंगे कर देंगे लागर भाई ने बोला धी भाई आभी फाहर कर दो किया चाड चोता रखें गीए सरवह आध बार सब तूटे-फूटे पड़ेंगे अच्छा जी कौन वान पकड़े गई थे उनसा तो उन्हाद बाद फोड़ गया था बीएस इस भाई नहीं है नहीं भाई नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है चिराग गोठी आप देखने क्राइम तक आज बात करते हैं एक गंभीर मुद्देगी मुद्दा है तिहार जेल का मु वही अंकीत गुजरे जिसके ओपर हत्या की कई मामले दर्ज रॉबरी के मामले दर्ज हैं डखैती के मामले दर्ज हैं नेताओं की हत्या में इसका हाथ रहा है और इस वक तिहार जेल में था लेकिन एक आएक ख़बर आती है सुभा के वक्त परसो कि उसकी संदिक परिस्ट में ही था जिसने इसके परिवार को फोन कि और ये कहा कि उसके साथ मार्पिट हुई है क्योंकि उसने जो सुप्रेटेंडेंडन्ट है नरेंदर उनको थपड़ मार दिया है दरसल कहानी कुछ इस तरह से है कि मुबाइल फोन बरामद हुए थे इसके पास से ऐसा आरोप लगा और तिहार के इनमेट्स को लेकर आया और इसके साथ मार पिट की और आखिरकार इसकी मौत हो गई अस्पिताल में इलाइज भी चला रात भर लेकिन वह बच नहीं पाया हमने वह वीडियो भी देखिए जिसमें जो इसका पोस्ट मॉटम हो तो उसके बाद कई सारे निशान जीज तिहार जेल अफिशल एक तरह से कहा जाए टाइम टु टाइम ब्रीफ करेगा इस बारे में तो इसको लेकर सबसे बड़ा एक ख़ड़ा हो रहा है कि देश की सबसे सुरक्ष्ट कही जाने वाली तिहार जेल है तो सब कुछ को हो रहा है इसको लेकर एक अलग mindset भी है कुछ officials का हो कहते हैं कि ठीक है एक criminal था मर गया तो क्या हो गया वो तो देश के लिए समाज के लिए एक तरह से कहा जाये कि नासूर था और लगतार बारदतों को अंजाम दे रहा था अगर मार भी दिया तो क्या गलत किया ऐसे कुछ लोग कहते हैं लेकिन जहां तक कानून सम्मत बात है वो यह है कि ये फैसला कानून लेगा कि किसको क्या सज़ादी जानी चाहिए ये फैसला कोई official नहीं लेगा और ये फैसला कोई यहां वैटके ऐसा शक्स नहीं लेगा जो जिसके पास ये सब कुछ करने की पावर नहीं है तो ये कहा जा सकता है कि कही न कहीं इस केस में जिस तरह से उसकी मौत ही उसको लेकर सवाल खड़े हुए अगर उसको पीटा गया तो निश्यत रूप से जो दोशी कर्मी हैं उनके खिलाफ सक कारवाई होनी चाहिए क्योंकि ये किसी भी law में और जेल मैनूल में नहीं लिखा है कि इस तरह से किसी कैदी को पीटा जाए हाँ अगर उस कैदी ने बत्तमीजी भी करी है तो उसके भी अलग तरीके है कानून सम्वत उसके खिलाफ कारवाई की जा सकती थी उसके खिलाफ एक और मुगदमा दर्ज किया जा सकता था लेकिन सवाल ये भी है कि क्या अगर ये मान लीजाए बात कि उसको इस तरह से पीटा उसने पहले सुपरिटेंडिन के थपड मारा तो कुछ एक्सपर्ट और कुछ लोग ये भी राहे रखते हैं कि अगर थपड कोई मारेगा तो उसका जवाब तो उसको देना पड़ेगा तो क्या इस वजह से उसको इतना पीटा गया कि उसकी मौत हुई लेकिन मैं आपको इन तमाम बातों के पीशे एक चीज़ बताना चाहरा हूँ कि ये अभी allegations है और इसकी जाच चल रही है और जाच रिपोर्ट सामने आएगी इसकी भी कोई guarantee नहीं है लेकिन इतना तै है जो fact है वो ये है कि उसकी मौत हुई है तिहाड के अंदर मौत हुई है संदिक परिस्टियों में मौत हुई है और ऐसे में justice होना चाहिए और जो दोशी कर्मी है उनके खिलाफ कारवाई होनी चाहिए क्या अंदर से कोई ऐसा गैंग चल रहा है कुछ सुप्रेटेंडेंट्स का जो इस तरह से कैदियों को परतारित कर रहे है ये भी खुलासा होना चाहिए कि कैदी एक तरह से कहा जाए जेल मैनूल का पालन नहीं कर रहे हैं मुबाईल अपने पास रखते हैं और तमाम चीज़ें रखते हैं इसकी भी जाच होनी चाहिए तो यह यह तमाम ऐसी पहलू है जिस पर अगर खुल कर जाच होगी तो कुछ चीज़ें सामने आ सकती है मैं लगातार अपनी स्टोरीज पर कमेंट्स भी देख रहा हूँ कुछ लोग बहुत लॉजिकल बात करते हैं और कुछ लोग बिलकुल लॉजिकल बात नहीं करते हैं तो मुझे लगता है कि इस वीडियो पर आपके क्या लॉजिकल पॉइंट से वो प्लीज मुझे बताईएगा क्योंकि हमारा मकसद और आपका मकसद सेम है वो ये है कि अगर किसी ने अपराद किया तो उसको सजा मिलनी चाहिए और अगर किसी ने अपराद नहीं किया तो उसको सजा बिलकुल ही मिलनी चाहिए ये वीडियो आपको कैसी लगी? ज़रूर बताएगा, आप क्राइम तक की जो वेबसाइट है वहाँ भी विजिट कीजिए, क्राइम तक डॉट इन पर जाकर आपको तमाम खबरे भी लेगी, धन्यवाद दोस्तों हमारे देश में कई ऐसे जरुवतमंद लोग हैं, जिनकी मदद की गुहार आपके कानों तक नहीं पहुच पाती है, नजाने कितने ही ऐसे बेबस लोग हैं, जो मजबूर हैं पैसों के साथ, आपकी एक थोड़ी सी मदद इनकी जिन्दगी बदल सकती है, तो डोनेट करने के लिए बाकी जानकारी के लिए आप नीचे दियेगे डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें